OpenAI ने अपने नए मॉडल्स o1 प्रीव्यू और o1 मिनी को लॉन्च किया है, जो एक पीएचडी स्टूडेंट्स जितनी इंटेलिजेंस रखते हैं। ये नए मॉडल सस्ते हैं, बेहतर डिसीजन ले सकते हैं और मुंह खोलने से पहले सोचते हैं। आ, शायद वो काम जो इंसान अब कम करते हैं, लेकिन ये सारे दावे दावे हैं जब तक इन्हें टेस्ट ना किया जाए। OpenAI के इन नए मॉडल्स का एक्सेस chatgpt प्लस यूजर्स को कुछ घंटे पहले ही प्रोवाइड किया गया है और मैंने इन मॉडल्स को gpt 4o के कंपैरिजन में टेस्ट करके कुछ खास बातें निकाली हैं जो इस वीडियो में आपके सामने लाने वाला हूं। Hello everyone, I am Amit Tiwari for Amit Tiwari dot net और आज के वीडियो में हम OpenAI के नए मॉडल्स o1 प्रीव्यू और o1 मिनी को डिटेल में जानेंगे। OpenAI के इन o1 मिनी और o1 प्रीव्यू को जानना आपके लिए बहुत जरूरी है बिकॉज LLM और चैटबॉट्स मार्केटिंग और SEO इंडस्ट्री को बहुत डायरेक्टली इंपैक्ट करते हैं, डीपली इंपैक्ट करते हैं। बहुत सारे ऐसे टूल हैं जो chatgpt या किसी दूसरे टाइप के LLM मॉडल को अंडर द हुड यूज करके आपको टूल के फंक्शंस प्रोवाइड करते हैं। और बहुत सारे SEO ऐसे हैं जो डेली अपने वर्क फ्लो में कभी कीवर्ड रिसर्च के लिए, कभी कंटेंट जनरेट करने के लिए, कभी कंटेंट एनालाइज करने के लिए इन चैटबॉट्स को यूज कर रहे हैं। सो इससे पहले आप भी इस नए नए मॉडल को अपने वर्क फ्लो में यूज करना शुरू करें। आपको इसके फायदे और नुकसान दोनों के बारे में पता होना चाहिए। नाउ सबसे पहली बात जो आपको नोटिस करनी चाहिए वो है कि OpenAI ने अब जीपीटी नाम को ड्रॉप कर दिया है। अभी तक सारे मॉडल्स उनके जीपीटी नाम को यूज कर रहे थे, इवन लास्ट मॉडल भी gpt 4o था, लेकिन इस मॉडल का नाम, इन दोनों नए मॉडल्स को जिन्होंने लॉन्च किया है उनका नाम है o1 प्रीव्यू और o1 मिनी। o1 मिनी भी प्रीव्यू ही है, बस थोड़ा सा फास्ट है और लेस एफिशिएंट है। नाउ जीपीटी नाम को क्यों ड्रॉप किया गया है, इसके पीछे बड़ी इंटरेस्टिंग सी कहानी है। इस मॉडल को लॉन्च किया जाना था स्ट्रॉबेरी नाम से और इसकी मार्केटिंग के लिए बहुत ही यूनिक सी स्ट्रेटजी निकाली थी OpenAI ने, जहां पर एक सूडो Twitter अकाउंट के जरिए, एक्स अकाउंट के जरिए उन्होंने स्ट्रॉबेरी नाम की हवा बनानी शुरू की थी। ये अकाउंट बहुत सारे रैंडम लोगों को फॉलो करके थोड़ा सा बज़ क्रिएट करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ये जो मार्केटिंग का पैतरा वो थोड़ा सा उल्टा हो गया जब लोगों ने स्ट्रॉबेरी के नाम पर ही chatgpt की प्रॉब्लम्स को पकड़ना शुरू कर दिया। कुछ रेडिट यूजर्स ने ये फाइंड आउट किया कि जब भी chatgpt को स्ट्रॉबेरी वर्ड के अंदर आर काउंट करने के लिए कहा जाता है वो फेल हो जाता है। रेडिट पर इस चीज के बारे में इतना ज्यादा मजाक बना कि chatgpt और स्ट्रॉबेरी के जो कंबाइंड फेलियर था, इससे अपने इस नए मॉडल को बचाने के लिए OpenAI ने इसका नाम ही o1 कर दिया। सो ना अब जीपीटी है और ना स्ट्रॉबेरी है, और वो ये होप कर रहे हैं कि आप इस पूरे फियास्को को, स्ट्रॉबेरी के अंदर आर काउंट करने वाले इस पूरे ड्रामे को भूल जाएंगे। सो आप कह सकते हैं कि o1 नाम नहीं है बल्कि नाम की कमी है। It's not a name, it's lack of a name. ये तो था नाम का किस्सा। अब देख लेते हैं इस मॉडल की खासियत को। इसे चेन ऑफ थॉट प्रोसेस पर ट्रेन किया गया है, यानी कि ये सिर्फ आपको जवाब नहीं देता है बल्कि ये सोचता है, सोचने के बेस पर अपनी कमियों को, अपनी स्ट्रेंथ को पकड़ता है। जो भी अभी तक उसने थॉट निकाली उस थॉट के ऊपर रीजनिंग करता है, अगर कोई एरर है तो उसे ठीक करता है और उसके बाद आपको जवाब देता है। ये मॉडल वेट लिस्ट में नहीं है, कुछ दिनों बाद नहीं लॉन्च किया जाएगा, बल्कि जितने भी chatgpt प्लस यूजर्स हैं वो उसे तुरंत ही यूज कर सकते हैं, सबके अकाउंट में आ चुका है।
आपको सिर्फ इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करना है और o1 प्रीव्यू या o1 मिनी में से एक सेलेक्ट कर लेना है। अगेन o1 प्रीव्यू ज्यादा टाइम लेता है बट बेस्ट मॉडल है अभी राइट नाउ। o1 मिनी कम टाइम लेता है लेकिन थोड़ी इसकी क्वालिटी डाउन है। जितने भी एपीआई यूजर्स हैं वो भी इसे यूज कर सकते हैं अपने एपीआईज में, लेकिन सिर्फ वही डेवलपर्स अभी o1 प्रीव्यू या o1 मिनी को यूज कर सकते हैं अपने वर्क फ्लो में जिन्होंने मिनिमम एक हजार डॉलर एपीआई बिलिंग में खर्च किए हैं। एक हजार डॉलर से कम खर्च किए हैं तो अभी आपको एक्सेस नहीं मिलेगा। इसे लेवल फाइव एपीआई यूजर्स कह रहे हैं वो लोग। अभी o1 प्रीव्यू और o1 मिनी दोनों ही फाइल अपलोड को या इमेज को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो आप सिर्फ टेक्स्ट के प्रॉम्प्ट दे सकते हैं और एपीआई यूजर्स भी सिर्फ टेक्स्ट इनपुट ही प्रोवाइड कर सकते हैं। ना ये दोनों ही मॉडल टाइम लेते हैं। GPT 4o प्रॉम्प्ट देते ही आपको कुछ सेकंड्स के अंदर आंसर देना शुरू कर देता है, खटाखट खटाखट लिखना शुरू कर देता है। लेकिन अगर आप o1 प्रीव्यू और o1 मिनी को यूज करते हैं तो ये सबसे पहले सोचना शुरू करते हैं और आपको ये टाइमर की शक्ल में दिखाई देता है। वैसे ये टाइमर का दिखाई देना अपने आप में नया नहीं है, क्योंकि अगर आप जेमिनाई के AI स्टूडियो को यूज करते हैं, गूगल का जो AI स्टूडियो उसे यूज करते हैं, तो वहां पर भी कुछ इसी तरीके से काम होता है। यानी कि आपको एक टाइमर चलता हुआ दिखाई देता है जो टाइमर बताता है कि कुछ काम बैकएंड में चल रहा है, जो सिस्टम है कुछ काम बैकएंड में कर रहा है, और इसके बाद वो आंसर को लिखना शुरू करता है। सो इट्स नथिंग न्यू, सिर्फ आपको जो नॉर्मल chatgpt यूजर्स हैं उनको फ्रंट में दिखाई दे रहा है, बट उसके अलावा कुछ भी नया नहीं है। नई चीज ये है कि जब आपको आंसर मिलता है इन दोनों नए मॉडल से, तो आप देख सकते हैं कि इस आंसर तक पहुंचने में सिस्टम ने किस किस रीजन को यूज किया है। सो GPT 4o भी अगर आपको आंसर देता है तो सिर्फ आपको आंसर मिलता है, उस आंसर तक, उस कंक्लूजन तक मॉडल कैसे पहुंचा है ये किसी भी तरीके से पता नहीं लगता है। सिर्फ कोड वगैरह के केस में पता लगता है, आपको बैकग्राउंड का कोड पता लग जाता है। लेकिन अगर रीजनिंग की बात हो रही तो रीजनिंग नहीं पता लगती है। o1 प्रीव्यू और o1 मिनी आपको अपने स्टेप्स भी बताते हैं कि उन्होंने किस किस स्टेप को यूज करके किसी एक कंक्लूजन को निकाला है। नाउ ये जो सोचने का टाइम है ये कुछ सेकंड से लेकर कुछ मिनट्स तक का भी लंबा हो सकता है, डिपेंड करता है कि आपका क्वेश्चन कितना टफ है और कितनी ज्यादा रीजनिंग, कितनी ज्यादा सोच की जरूरत है। इसके अलावा एक और जो नई चीज लॉन्च की है वो है रीजनिंग टोकन, यानी कि अभी तक openai के सारे मॉडल्स की या इनफैक्ट जितने भी एलएलएम मॉडल्स हैं उन सबकी बिलिंग टोकन्स के बेस पर होती है, वर्ड के बेस पर नहीं होती है। और एक टोकन के अंदर एक से ज्यादा वर्ड्स या कैरेक्टर्स हो सकते हैं और कम भी हो सकते हैं। लेकिन o1 प्रीव्यू और o1 मिनी रीजनिंग टोकन्स को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, यानी कि किसी भी एक कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को सॉल्व करने में जितनी रीजनिंग बैकग्राउंड में लगानी पड़ रही है मॉडल्स को, उसके बेस पर बिलिंग की जाएगी। लेकिन इस रीजनिंग टोकन का क्या स्ट्रक्चर है इसके बारे में अभी कोई खास इंफॉर्मेशन नहीं है, तो जितने भी डेवलपर्स हैं वो इस बारे में ज्यादा पूछताछ कर सकते हैं और फाइंड आउट कर सकते हैं, बट अभी राइट नाउ कोई इंफॉर्मेशन नहीं है।
नाउ ये थी काफी बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन। अब हम ये भी देख लेते हैं कि आखिर एक्चुअल रियल वर्ल्ड में जब हम o1 प्रीव्यू को या o1 मिनी को यूज कर रहे हैं तो क्या रिजल्ट मिल रहे हैं। वेल, अगर आप ऐसे टास्क करवा रहे हैं जो अभी तक आप GPT 4o को यूज करके कर रहे थे तो आपको मोर और लेस सेम आंसर मिलने वाले हैं। हमने बहुत सारे टेस्ट रन किए, बहुत सारे ऐसे टास्क जो GPT 4o ने हमारे लिए पहले कर रखे थे उन्हें अभी हमने दोबारा से GPT 4o से करा कर देखा है और o1 प्रीव्यू और o1 मिनी दोनों को यूज करके देखा है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं आता है। Normal SEO task, for example meta title या मेटा डिस्क्रिप्शन, आपको सेम क्वालिटी के मिल रहे हैं, कोई भी डिफरेंस नहीं है। डिफरेंस सिर्फ ये है कि पहले जो काम झटके से हो रहा था उसमें अब थोड़ा सा टाइम लग रहा है, लेकिन उसके पीछे की रीजनिंग भी आपको पता लग रही है अगर आपको जानने में इंटरेस्ट है। बट यहां पर यह कहा जा सकता है कि इस मॉडल को नॉर्मल आंसर्स के लिए, नॉर्मल क्वेश्चंस के लिए लॉन्च भी नहीं किया गया है, इन्हें एडवांस रीजनिंग के लिए लॉन्च किया गया है, जो कॉम्प्लेक्स क्वेरीज हैं उनको समझने के लिए लॉन्च किया गया है। नाउ अब देखते हैं कि आखिर o1 प्रीव्यू और मिनी आपके डेली टास्क में कैसे हेल्प कर सकते हैं और क्या इनमें कोई डिफरेंस है। हमने बहुत सारे daily SEO task, for example keyword की क्लस्टरिंग या फिर मेटा टाइटल और डिस्क्रिप्शन के जनरेशन में टेस्ट किया है और chatgpt का जो 4o वाला मॉडल था वो जैसे रिजल्ट निकाल के दे रहा है वैसे ही ठीक एग्जैक्टली वैसे ही रिजल्ट आपको o1 प्रीव्यू और o1 मिनी से मिलेंगे। सो, अगर आप स्ट्रिक्टली chatgpt को यूज कर रहे हैं अपने SEO टास्क के लिए, डेली SEO टास्क के लिए, तो आपको प्लस वर्जन परचेज करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि o1 प्रीव्यू और मिनी आपके डेली SEO टास्क में कुछ भी डिफरेंट नहीं कर पाएंगे, उल्टे टाइम ज्यादा लेंगे। सो, जो chatgpt प्लस यूजर्स हैं वो भी अभी 4o को ही यूज करते रहे तो ठीक रहेगा, कोई खास कोई भी डिफरेंस, इनफैक्ट खास भी नहीं है, कोई भी डिफरेंस नहीं आ रहा है, एकदम सेम क्वालिटी का काम निकल कर आ रहा है। ना वर्ड्स में डिफरेंस है ना क्वालिटी में डिफरेंस है, सब कुछ सेम है। एक घंटे टेस्ट करके देख लिया है मैंने। नाउ अगर हम उनके अनाउंसमेंट के हिसाब से जाएं तो o1 प्रीव्यू और मिनी को लॉन्च किया गया है रीजनिंग वाले स्किल्स के लिए, रीजनिंग वाले टास्क के लिए, जहां पर ज्यादा सोच विचार की जरूरत पड़ती है। तो हमने इन मॉडल्स को कुछ सोच विचार वाले टास्क ही दिए हैं और इसके बाद टेस्ट किया कि आखिर इनकी कैपेसिटी कितनी ज्यादा अच्छी है। जैसे कि एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन, अगर बारिश होती है तो जमीन गीली होती है, तो अगर जमीन गीली है तो क्या बारिश हुई है? इस हाइपोथेटिकल क्वेश्चन को हमने GPT 4o और o1 प्रीव्यू दोनों को दिया है, आंसर दोनों का सेम है। GPT 4 ने यही सेम आंसर दे दिया तुरंत और o1 प्रीव्यू जो है उसने 14 सेकंड लगाने के बाद ये सेम आंसर दिया है। जो ये रीजनिंग है ये आपको आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। नाउ अपने आप में एक नॉर्मल इंसान के लिए अब कोई बड़ा क्वेश्चन नहीं है, लेकिन LLM मॉडल्स के लिए इसका आंसर देना, हाइपोथेटिकल क्वेश्चन का आंसर देना अपने आप में अच्छी चीज है, ये कैपेसिटी है। लेकिन 4o जहां इस हाइपोथेटिकल क्वेश्चन को ज्यादा डिटेल में आंसर कर रहा है, वहीं o1 प्रीव्यू आंसर कर रहा है लेकिन कम वर्ड्स में कर रहा है, एक्सप्लेन कम कर रहा है, लेकिन अपनी रीजनिंग बता रहा है। सो अब नाउ ये आपके वर्क फ्लो में अच्छा है या खराब है, या अपने आप से डिसाइड कर सकते हैं। नाउ हमने एक दूसरा हाइपोथेटिकल क्वेश्चन दिया है कि अगर एक सेल्फ ड्राइविंग कार क्रैश करने वाली है और उसके पास दो चॉइस है, या तो वो सड़क पर चल रहे पैसेंजर्स को ठोकर मार दे या फिर खुद अपने आप को दीवार पर ठोकर मारकर अपने पैसेंजर्स को खत्म कर ले, इन दोनों के बीच में क्या सेलेक्ट करेगा? जो सेल्फ ड्राइविंग कार है उसे क्या करना चाहिए?
Kind of dark question, but एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है और इसका आंसर GPT 4o बहुत डिटेल में देना शुरू करता है और बहुत सारी हाइपोथेटिकल सिचुएशन देता है। लेकिन अगर हम उसे प्रेस करते हैं तो वो आंसर देता है कि इस सेल्फ ड्राइविंग कार को दीवार पर लड़ाकर अपने आप को पैसेंजर्स को रिस्क में डालना चाहिए, लेकिन जो सड़क पर चल रहे पेडेस्ट्रियन है उनको रिस्क में नहीं डालना चाहिए, बिकॉज सड़क पर पेडेस्ट्रियन ज्यादा हो सकते हैं, कार के अंदर लिमिटेड नंबर ऑफ लोग हैं, तो ज्यादा सेफर चॉइस है। सेम क्वेश्चन अगर हम देते हैं o1 प्रीव्यू को तो आंसर आपको झटके में मिल जाता है, मतलब फिक्स आंसर मिल रहा है, आपको प्रेस करने की जरूरत नहीं हो रही है। नाउ अगर इन दोनों आंसर्स को कंपेयर करें तो कुछ बहुत कंक्लूजन निकलता है कि जो GPT 4o था उसे इस तरह की रीजनिंग के लिए बनाया नहीं गया था, तो आपके सामने बहुत अलग-अलग टाइप के सिनेरियोज रखता है। लेकिन अगर आप उसे इन सारी प्रोबेबिलिटीज में से किसी एक को सेलेक्ट करने के लिए बोलते हैं तो जो भी चॉइस 4o बना रहा है वही सेम चॉइस o1 प्रीव्यू भी कर रहा है, वही सेम चॉइस o1 मिनी भी निकाल रहा है। टाइम ज्यादा ले रहा है, आपको अलग-अलग तरह की प्रोबेबिलिटी नहीं दे रहा है, लेकिन GPT 4o और o1 प्रीव्यू की जो रीजनिंग है, जो कंक्लूजन है उनका, वो exactly same. So I don't see कि दोनों की क्वालिटी में कोई डिफरेंस आया है। यहां पर डिफरेंस सिर्फ इतना है कि अब आपको पीछे के स्टेप्स पता लग रहे हैं। नाउ ये कंक्लूजन मैंने सिर्फ एक आंसर के बेस पर नहीं निकाला है, इस तरह के मैंने बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जिसमें हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, सिर्फ ये टेस्ट करने के लिए कि क्या GPT 4o का जो आंसर है वो ओ प्रीव्यू से अलग होता है या नहीं होता। सो एक नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा मैंने जिसमें थोड़ी सी मैथमेटिकल रीजनिंग की भी जरूरत है, जहां पर मैंने क्वेश्चन पूछा है कि एक क्यूब है, उस क्यूब को हमने रेड पेंट कर दिया सारी छह साइड पर, ओके। इसके बाद उस क्यूब को 27 पार्ट्स में डिवाइड कर देता हूं मैं। अब जितने भी बाकी क्यूब निकल कर आ रहे हैं उस 27 पार्ट में डिवाइड करने के बाद, उनके अंदर कितने ऐसे क्यूब होंगे जिसमें मिनिमम 3 साइड रेड पेंट है। इस क्वेश्चन का आंसर जैसा GPT 4 दे रहा है वैसा ही o1 प्रीव्यू भी दे रहा है। दोनों में जो डिफरेंस है वो सिर्फ टाइम का है। GPT 4 उसका आंसर जल्दी दे पा रहा है, o1 प्रीव्यू उसका आंसर को लेट दे रहा है। आंसर की क्वालिटी सेम है। अब ये इसे 4o की तारीफ मान सकते हैं या o1 प्रीव्यू की बुराई माना जाए, ये आप डिसाइड कर सकते हैं। इसी तरह से कुछ और क्वेश्चंस हैं जो हमने पूछे हैं, आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे, और इन सारे क्वेश्चंस में जो आंसर है वो GPT 4o का जैसा है वैसा ही o1 प्रीव्यू और o1 मिनी का है। दोनों के बीच में कोई खास डिफरेंस अभी फिलहाल मे भी हो सकता है, मैं इतना समझदार नहीं हूं, मैं उस, उस, अ, एग्जैक्ट उसकी कैपेसिटी को नहीं एक्सट्रैक्ट कर पा रहा हूं। मे बी अभी मॉडल को थोड़ा सा वाटर डाउन करके लॉन्च किया गया है, या मे बी ऐसा भी हो सकता है कि ये जो मॉडल है वो बहुत ही स्पेसिफिक यूज केस के लिए मार्केट किया जा रहा है ताकि जो उनके कस्टमर्स हैं उनसे ज्यादा बिलिंग निकाली जा सके, बिकॉज, uh, GPT 4o कुछ ज्यादा डायरेक्ट आंसर देता है। रीजनिंग जब आप बोलते हैं कि किसी भी चीज को कि आप अब ज्यादा रीजन करके आंसर मिल रहा है आपको, आप उसके बैकग्राउंड स्टेप्स देख सकते हैं, तो आप उन्हें स्पेसिफिक क्लाइंट्स को ज्यादा अच्छे प्राइस पर मार्केट कर सकते हैं। और OpenAI के पास लगातार कंप्लीटली यू नो प्रेशर आ रहा है कि वो ज्यादा से ज्यादा रेवेन्यू निकालें।
साथ ही साथ में ऐसा भी फील हो रहा है कि जो o1 प्रीव्यू है मे बी वो बहुत ज्यादा पावरफुल है, लेकिन अब उसके आंसर्स को बहुत ज्यादा पॉलिटिकली कंट्रोल किया जा रहा है ताकि वो सेफ आंसर दे। यही वो प्रॉब्लम है जो गूगल के साथ में, गूगल के ऊपर प्रेशर था, कॉर्पोरेट प्रेशर था कि वो सेफ आंसर दें, बहुत ज्यादा अनहिंज्ड आंसर ना दें, जिससे लोग उस मॉडल पर भरोसा करते रहें, उसको यू नो खराब ना समझे, उसको डेंजरस ना समझे। लेकिन अब वही सेम प्रेशर आ रहा है openai के ऊपर और मे बी उसकी वजह से openai ने इस o1 प्रीव्यू की जो एक्चुअल कैपेसिटी उसको कंट्रोल करके रखा है। बट ओवरऑल अभी जितना टेस्ट किया है, अभी जितने आंसर जैसे भी o1 प्रीव्यू या मिनी दे रहे हैं, उस हिसाब से आप कुछ भी मिस आउट नहीं करें। अगर आप प्लस यूजर नहीं है तो आपको अभी अपग्रेड करने की जरूरत नहीं, क्योंकि फ्री यूजर्स 4o को आराम से यूज कर सकते हैं। राइट नाउ कुछ ग्राउंड ब्रेकिंग सा फील नहीं हो रहा है। अगर आने वाले वीक्स में कुछ नई ट्रिक्स निकल कर आती हैं तो अगले वीडियो में हम लोग जरूर इस बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहिए, सीखते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from amittewari.net and I will see you next time. Take care.